हेलो बच्चों बच्चों, आज हम इस वीडियो में हाफ ईयरली एग्जाम्स में आने वाले डिक्टेशन वर्ड्स पढ़ेंगे। यह हिंदी नवीन पल्लव की किताब लेसन 15 तक, उसमें से ये डिक्टेशन वर्ड्स लिए गए हैं। ये 60 डिक्टेशन वर्ड्स हैं, सिक्स ज़ीरो सिक्सटी, और यह डिक्टेशन वर्ड्स आप सभी को अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में लिखने हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम स्टार्ट करते हैं Half Yearly Hindi dictation words. जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, half yearly dictation words class one subject Hindi. Number one, one पर लिखा हुआ है लीची। लीची, ल पर बड़ी ई की मात्रा, च पर बड़ी ई की मात्रा, लीची। नंबर टू मछली, म छ ली, मछली। थ्री सितार, स पर छोटी ई की मात्रा, सितार, सितार। सितार के बाद है बच्चों नंबर फोर पर है गाजर। गा, ग पर आ की मात्रा, गाजर, गाजर। एक बार मैं इन शब्दों को फिर से पढ़ती हूँ। लीची, मछली, सितार, गाजर। बच्चों, अब इसके बाद नंबर फाइव पर है अचकन। अ च क न, अचकन। सिक्स, नंबर सिक्स पर लिखा हुआ है गिलास। ग, ग पर छोटी ई की मात्रा, गी ला स, गिलास। नंबर सेवन बकरी, ब क री, र पर बड़ी ई की मात्रा। बच्चों, ये सभी शब्द आप बहुत ध्यान से अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में लिखेंगे। आप किसी भी तरह से कोई भी मात्रा गलत नहीं लिखेंगे, नहीं लगाएंगे। नंबर एट पर बेटा बकरी के बाद लिखा हुआ है, नंबर एट पर है कटहल। क ट ह ल, कटहल। कटहल के बाद नंबर नाइन पर लिखा हुआ है चूहा। च पर बड़े ऊ की मात्रा, चूहा, चूहा। नंबर टेन सेब, स पर ए की मात्रा, सेब, सेब। Number eleven chocolate, chocolate.
चॉकलेट के बाद है बच्चों घंटा घर। घ के ऊपर अंक की बिंदी, टा, घ, र, घंटा घर। अभी तक हम ट्वेल्व वर्ड्स पढ़ चुके हैं। अब हम बच्चों थर्टीन पर लिखा हुआ है कोयल। क क पर ओ की मात्रा, कोयल कोयल। कोयल के बाद लिखा हुआ है बच्चों जैम। ज ज पर ए की मात्रा। ए में एक मात्रा लगाते हैं और ए में हम दो मात्राएँ लगाते हैं। जैम जैम। फिर नंबर फिफ्टीन पर है गिलहरी। गी, ग पर छोटी ई की मात्रा। ल, ह, री, गिलहरी। नंबर सिक्सटीन, किताब। क पर छोटी ई की मात्रा। की ताब किताब। नंबर सेवनटीन पर है बच्चों मकान। म, का, न, मकान। नंबर एटीन, ताला। ता, त पर आ की मात्रा, ता, ला, ताला। ताला के बाद है बच्चों बतख। ब, त, ख, बतख। फिर ट्वेंटी पर लिखा हुआ है हाथी। ह ह पर आ की मात्रा, थ थ पर बड़ी ई की मात्रा, हाथी। अभी ट्वेंटी तक हम सारे शब्द पढ़ चुके हैं बच्चों। अब आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन पर लिखा हुआ है कुटिया, क पर छोटे ऊ की मात्रा, टी, ट पर छोटी ई की मात्रा, कुटिया। कुटिया के बाद नंबर ट्वेंटी टू पर है फूल, फ पर बड़े ऊ की मात्रा, फूल फूल। ट्वेंटी थ्री केला, क पर ए की मात्रा, के ला केला। फिर ट्वेंटी फोर पर लिखा हुआ है बच्चों टमाटर, टमाटर टमाटर। ट्वेंटी फाइव सपेरा, स प पर ए की मात्रा, सपेरा, र पर आ की मात्रा, सपेरा। फिर ट्वेंटी सिक्स पर लिखा है बच्चों औरत, औरत। ट्वेंटी सेवन टोपी, ट पर ओ की मात्रा, टो पी, प पर बड़ी ई की मात्रा, टोपी। फिर ट्वेंटी एट पर लिखेंगे आप पैर, प पर ए की मात्रा, पैर। इसके बाद बच्चों ट्वेंटी नाइन पर लिखा हुआ है सैनिक, स पर ए की मात्रा, सैनिक, सैनिक। थर्टी अंगूर, अ पर अंग की बिंदी, ग पर बड़े ऊ की मात्रा, अंगूर। फिर थर्टी वन पर लिखा हुआ है बच्चों तौलिया, तौ, त पर औ की मात्रा, ली, ल पर छोटी ई की मात्रा, या, तौलिया।
इसके बाद बच्चों थर्टी टू पर देखिए, थर्टी टू नंबर पर लिखा हुआ है नौका। नौका मीन्स नाव। नौका, औ की मात्रा लगी हुई है नाव पर। थर्टी थ्री पर सभी बच्चे देखेंगे सूर्य, स पर बड़े ऊ की मात्रा और य पर रेफ का चिन्ह लगा हुआ है, सूर्य। फिर थर्टी फोर नंबर पर है ज्ञानी, ज्ञानी, न पर बड़ी ई की मात्रा, ज्ञानी। ज्ञानी के बाद है बच्चों थर्टी फाइव नंबर पर लिखा हुआ है सुबह, सु स पर छोटे ऊ की मात्रा, सुबह, सुबह। इसके बाद है थर्टी सिक्स पर लिखा हुआ है मस्तानी, म आधा स ता नी, मस्तानी। थर्टी सिक्स तक अब हम वर्ड्स पढ़ चुके हैं। अब थर्टी सेवन पर बच्चों लिखा हुआ है लंगूर, ल पर अंक की बिंदी, ग पर बड़े ऊ की मात्रा, लंगूर। इसके बाद थर्टी एट नंबर पर लिखा है चौखट, च च पर औ की मात्रा, चौखट, ख ट खट। इसके बाद थर्टी नाइन पर लिखा हुआ है मोर, म पर ओ की मात्रा, मो र, मोर। नंबर फोर्टी गोभी, ग पर ओ की मात्रा, भ पर बड़ी ई की मात्रा, तो हम इसको क्या पढ़ेंगे बच्चों? गोभी। फिर फोर्टी वन पर लिखा हुआ है थैला, थ थ पर ए की मात्रा, ल ल पर आ की मात्रा, थैला। थैला के बाद फोर्टी टू नंबर पर लिखा हुआ है नेवला, न पर ए की मात्रा, ने व ला, नेवला। नेवला के बाद बच्चों फोर्टी थ्री पर लिखा हुआ है मुली, म म पर बड़े ऊ की मात्रा, ल पर बड़ी ई की मात्रा, तो ये क्या शब्द बनेगा? मुली। और इसके बाद फोर्टी फोर पर लिखा हुआ है शनिवार, श नी न पर छोटी ई की मात्रा, नी वा र, शनिवार। अब इसके बाद बच्चों 45 नंबर पर हम देखते हैं क्या लिखा हुआ है। आप जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं 45 नंबर पर लिखा हुआ है आलस, आलस। 46 सुहानी, स पर छोटे ऊ की मात्रा, सुहानी। 47 पर लिखा हुआ है सूरज, सु स पर बड़े ऊ की मात्रा, सूरज। 48 पर देखिए सभी बच्चे, अंधकार, अ पर अंकी बिंदी, ध कार, अंधकार, अंधकार मीन्स अंधेरा।
फोर्टी नाइन पर देखिए बच्चों क्या लिखा हुआ है, पत्र, चिट्ठी जिसे हम बोलते हैं ना, इंग्लिश में आप लेटर भी बोलते हैं, पत्र, पत्र, पत्र। फिफ्टी नंबर पर लिखा हुआ है कैरम, क पर ए की मात्रा, कैरम, कैरम। इसके बाद बच्चों फिफ्टी वन नंबर पर लिखा हुआ है जूता, ज पर बड़े ऊ की मात्रा, जूता। जूता शब्द के बाद बच्चों फिफ्टी टू नंबर पर लिखा हुआ है पाठशाला, पा ठ शा ला, पाठशाला। अब बच्चों 52 तक हम पढ़ चुके हैं शब्द। अब इसके बाद नम-, 53 नंबर पर लिखा हुआ है पतंग, त के ऊपर अंक की बिंदी, पतंग। 54 खरबूजा, ब पर बड़े ऊ की मात्रा, खरबूजा। 55 पर लिखा है बच्चों गर्दन, गर्दन। 56 पर लिखा है छाता, छ पर आ की मात्रा, त पर आ की मात्रा, तो ये क्या शब्द बनेगा बच्चों? छाता। फिर 57 नंबर पर लिखा हुआ है जामुन, जामुन, माँ पर छोटे ऊ की मात्रा। आप सभी बच्चों को जामुन बहुत पसंद है ना। जामुन के बाद लिखा है बच्चों 58 नंबर पर लिखा हुआ है देवता, द पर ए की मात्रा, देवता, देवता। 59 पर लिखा हुआ है नोट, न, न पर ओ की मात्रा, नोट, नोट। और लास्ट वर्ड 60, उस पर क्या शब्द लिखा हुआ है बच्चों? सिर, स पर छोटी ई की मात्रा, सिर। आप सभी बच्चों को ये 60 वर्ड्स मैंने समझा दिए हैं। आप सभी बच्चे अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में ये 60 डिक्टेशन वर्ड्स बहुत सुंदर सुंदर साफ साफ राइटिंग में आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। बेटा, जब आप ये डिक्टेशन वर्ड्स अपनी कॉपी में लिखेंगे तो प्लीज़ आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि कोई भी शब्द लिखते समय आपकी कोई भी मात्रा बिल्कुल भी गलत ना हो। मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी को ये 60 डिक्टेशन वर्ड्स बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो आपका होमवर्क सभी बच्चों को अच्छे से पता चल गया है ना क्या करना है। आपको अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में ये वर्ड्स लिखने हैं। Thank you.